प्याज काटते समय निकलने वाले रसायनों से हमारे आंखों में जलन होती है जिससे आंसू आते हैं। प्याज में एक विशेश प्रकार का रसायन होता है जिसे सिन प्रोपेनेथियल S-oncside कहा जाता है। जब हम प्याज को काटते हैं तो इसके कोशिकाएं तूट जाती हैं और यह रसायन हवा में फैल जाता है। यह रसायन हमारी आंखों के संपर्क में आता है और हमारी आंखों की सतह पर मौजूद नमी के साथ मिलकर Sulfuric Acid बनाता है। यह Acid हमारी आंखों में जलन पैदा करता है जिससे हमारी आंखें इसे धोने के लिए आंसू उत्पन्न करती हैं। यह एक प्राकृतिक प्रतिक्रिया है जो हमारी आंखों को सुरक्षित रखने के लिए होती है। प्याज काटते समय आंसु आने से बचने के लिए आप कुछ उपाय कर सकते हैं, जैसे कि प्याज को ठंडे पानी में भिगो कर काटना या प्याज को फ्रिज में रखकर ठंडा करना, इसके अलावा प्याज काटते समय चश्मा पहनना भी एक अच्छा उपाय हो सकता है। इस प्रकार प्याज काटते समय आंसु आने का कारण और इस से बचने के उपाय जानकर आप इस प्रक्रिया को और भी आसान बना सकते हैं। ऐसे ही फैक्ट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल क्रिटिकल स्टडी को जरूर सब्सक्राइब करें।